नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम होगा कि जैसे जैसे देश में इंटरनेट यूजर की संख्या बढ़ती जा रही है, वैसे वैसे उनके साथ तरह तरह के अपराध भी बढ़ रहे हैं। आइए हम बात करते हैं cyber crime के बारे में। क्या है cyber crime, कैसे होता है और इससे बचने का क्या उपाय है। cyber crime यह एक ऐसा क्रिमिनल एक्टिविटी है जिसमें कंप्यूटर नेटवर्क डिवाइस या नेटवर्क के प्रयोग करके आपसे ठगी की जाती है। यानी हम संक्षेप में कहें तो कंप्यूटर के द्वारा किया गया अपराध cyber crime कहलाता है। cyber crime के द्वारा साइबर क्रिमिनल आपके साथ बहुत सारे घटना को अंजाम दे सकते हैं, जैसे data hacking, phishing mail, OTP fraud, mobile fraud या सेक्सटार्शन जैसे घटना को अंजाम दे सकते हैं। तो आइए जानते हैं पूरा विस्तार से। हैकिंग किसी भी कंप्यूटर नेटवर्क या सिस्टम या वेबसाइट की कमी को जान करके उसको अपने बस में कर लेना हैकिंग कहलाता है। तो आइए जानते हैं इससे बचने का क्या उपाय है। ज़्यादा पब्लिक वाईफाई का इस्तेमाल न करें, हो सके तो होम वाईफाई और विश्वसनीय नेटवर्क का इस्तेमाल करें। अपने मोबाइल या कंप्यूटर को हमेशा अपडेट रखें। स्पैमिंग, किसी व्यक्ति को एक ही मेल या मैसेज को बार बार भेजना स्पैमिंग कहलाता है। स्पैमिंग का उद्देश्य कंप्यूटर यूजर के डाटा को चोरी करना होता है। स्पैमिंग सबसे ज़्यादा ईमेल, फेसबुक और व्हाट्सएप के जरिए होता है। तो आइए जानते हैं इसका बचाव क्या है। सिक्योर प्रोटोकॉल का प्रयोग करें, जैसे एच टी टी पी वाले लिंक पर ही क्लिक करें। एच टी टी पी का एक अपडेट वर्जन है एच टी टी पी एस। इसका प्रयोग ऑनलाइन मनी ट्रांसफ़र के लिए किया जाता है। इसमें एस का मतलब है सिक्योर। सेक्स टार्सन, इसमें वेब कैम, मोबाइल या वीडियो कॉल के जरिए सेक्स गतिविधि को रिकॉर्ड करके ब्लैकमेल करने की कोशिश की जाती है। सेफ वेबसाइट को ही खोलें जिस वेबसाइट के यूआरएल से पहले ताला बना हो। अननोन पर्सन का फ्रेंड रिक्वेस्ट स्वीकार करने से पहले सोच विचार कर लें। ऑनलाइन अनजान व्यक्ति से रिश्ता न बनाएं। और सबसे महत्वपूर्ण बात, इस समय लोग सबसे ज़्यादा बैंकिंग फ्रॉड का शिकार हो रहे हैं। हम आपको बता दें कि बैंक आपसे आपका कोई भी डिटेल्स ईमेल या फ़ोन के माध्यम से नहीं मांगता है। यदि ऐसा कोई फ़ोन या ईमेल आए तो आप सावधान रहें, आपके साथ फ्रॉड हो सकता है। यदि मेरा द्वारा दिया गया जानकारी अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।